Hey guys, welcome back to my channel, this side Deepali, the Dips beauty channel में आपका स्वागत है। कैसे हैं आप सब? I hope you all are doing great. So guys, आज की वीडियो में मैं आज आपके साथ शेयर करने जा रही हूँ ये ब्यूटीफुल सा newly married guest makeup look. So इस मेकअप लुक को आप क्रिएट कर सकते हैं अगर आपकी अभी अभी शादी हुई है और आप कहीं एज अ गेस्ट जा रहे हैं तो इस टाइप का ब्यूटीफुल सा मेकअप लुक क्रिएट कर सकते हैं। और अगर आप मेरे चैनल पे न्यू हैं so do like, share and subscribe to my channel, share with your friends and family और बेल आइकन को ज़रूर हिट कर दीजिएगा। और आप मुझे इंस्टाग्राम पे भी फॉलो कर सकते हैं, that is Deeps beauty twenty twenty. Okay guys, so guys सबसे पहले हम यहाँ पे यूज़ करेंगे टोनर। तो मैंने यहाँ पे टोनर के लिए अप्लाई किया है रोज़ ग्लो गुड वाइब्स का टोनर। तो इससे जो मेरे जितने भी ओपन पोर्स हैं वो मिनिमाइज़ हो जाएंगे और इससे जो मेरा मेकअप है और भी ज़्यादा फ्लोलेस लगेगा। इसके बाद मैं यहाँ पे अप्लाई कर रही हूँ गुड वाइब्स का rose hip radiant glow face serum. तो इसके कुछ ड्रॉप्स लेकर मैं अपने पूरे फेस पे अप्लाई कर लूँगी। गाइज़ ये अफोर्डेबल साइड में काफ़ी अच्छा सीरम है, तो इसको आप डेफिनेटली परचेज़ कर सकते हैं। मेरा ये फेवरेट है, मैं हर वीडियो में इसको अप्लाई करती हूँ अपने फेस पे। तो इस तरीके से मैं पूरे फेस पे सीरम अप्लाई कर लूँगी। इससे जो मेरा मेकअप है वो स्किन केयर करने से काफ़ी अच्छा लगेगा। इसके बाद यहाँ पे मैं अप्लाई करूँगी मॉइस्चराइज़र। तो मैंने यहाँ पे लैक्मे का पीच मिल्क मॉइस्चराइज़र लिया है। काफ़ी अच्छा मॉइस्चराइज़र है ये, बिल, बिल्कुल भी ऑयली टेक्सचर नहीं है इसका। आपके जो फेस है उसको अच्छे से मॉइस्चराइज़ कर देता है। तो इसी की हेल्प से मैं पूरे अपने फेस को मॉइस्चराइज़ कर लूँगी। इसके बाद मैं यहाँ पे यूज़ कर रही हूँ आईब्रो पेंसिल। तो मैंने यहाँ पे ब्लू हेवन की आईब्रो पेंसिल ली है, काफ़ी अच्छी आईब्रो पेंसिल है अफोर्डेबल साइड पे। तो इससे पहले मैं यहाँ पे अपने आईब्रोज़ को कॉम कर लूँगी। इसके बाद मैं यहाँ पे अप्लाई करूँगी। यहाँ पे मैं अपने आईब्रोज़ को ड्रॉ करना स्टार्ट कर दिया मैंने। तो हमेशा आईब्रोज़ को हमेशा ड्रॉ करें, हमेशा पीछे के साइड से ड्रॉ करें, इससे काफ़ी अच्छा नेचुरल लुक लगता है। बिल्कुल भी आपकी जो आईब्रोज़ है वो ओवर नहीं लगती कि आपने ओवर ड्रॉ कर रखी है। और इस तरीके से मैं यहाँ पे अप्लाई कर लूँगी, फिल कर लूँगी अपने जितने भी गैप वाले पार्ट है वहाँ पे। इसके बाद एक स्पूली की हेल्प से जितना भी प्रोडक्ट है उसको ब्लेंड आउट कर दूँगी। और दोनों आईब्रोज़ को मैं यहाँ पे फिल कर लिया मैंने ऑफ कैमरा। सो गाइज इसके बाद मैं यहाँ पे अप्लाई करूँगी swiss beauty का कंसीलर और इसी की हेल्प से मैं अपने आईब्रोज़ को शार्प के लिए अप्लाई कर रही हूँ। एक डेफिनेशन देने के लिए यहाँ पे मैं अप्लाई कर रही हूँ, कंसीलर अप्लाई कर ले रही हूँ अपने आईब्रोज़ के राउंड और अपने पूरे आईलिड पे अप्लाई कर ले रही हूँ। आप देख सकते हो पूरे आईज़ पे अप्लाई कर रही हूँ कंसीलर। इससे जितनी भी आईज़ में पिगमेंटेशन वगैरह होंगी और डार्कनेस होंगी वो हाइड हो जाएंगी। और इसके बाद हमें जो भी हम आई शेडो अप्लाई करेंगे उसके जो कलर्स हैं वो और भी ज़्यादा पॉपअप होके दिखेंगे। इसके बाद मैंने यहाँ पे एक आई ब्लेंडिंग ब्रश की हेल्प से मैं यहाँ पे कंसीलर को ब्लेंड कर ले रही हूँ और इसमें थोड़ा सा मेरे आईब्रोज़ पे भी लग गया था, उस बाद मैं करेक्ट कर लूँगी। तो इस तरीके से मैं अपना पूरा कंसीलर यहाँ पे मैं ब्लेंड कर ले रही हूँ इस ब्लेंडिंग ब्रश की हेल्प से और अपने पूरे आईज़ पे अप्लाई कर रही हूँ। जितनी भी आईज़ में पिगमेंटेशंस वगैरह होंगी वो हाइड हो जाए।
इसके बाद मैंने अपनी यहाँ पे अप्लाई कर रही हूँ NY bae का कॉम्पैक्ट और इसी कॉम्पैक्ट की हेल्प से अपना कंसीलर को पे सेट करने के लिए अप्लाई कर रही हूँ। पूरे आइज़ को जो कंसीलर है वो मैं यहाँ पे सेट कर ले रही हूँ इस ब्लेंडिंग ब्रश की हेल्प से। कोई भी क्रीज लाइन वगैरह ना पे, कोई भी हार्श लाइन हो, इस वजह से मैं यहाँ पे इससे सेट कर लूँगी अपनी आई बेस को इससे। इसके बाद मैंने अपने दोनों आइज़ पे अप्लाई कर लिया है बेस। के बाद मैं यहाँ पे अप्लाई कर रही हूँ स्विस ब्यूटी का अल्ट्रा प्रोफेशनल पैलेट। इसमें से ब्राउन शेड ले यहाँ पे मैं एज ट्रांजिट कलर के लिए अप्लाई कर रही हूँ, स्वैप मोशन पे अप्लाई कर रही हूँ, आप देख सकते हो ट्रांजिट कलर के लिए। और ये बहुत ब्यूटीफुल सा ब्राउन शेड है, तो इसी को अप्लाई कर रही हूँ। थोड़ा थोड़ा कलर मैं यहाँ पे डिपॉजिट कर रही हूँ। आपको आई शेडो के लिए बिल्कुल एक साथ कलर डिपॉजिट नहीं करना, थोड़ा थोड़ा करके आपको अप्लाई करना और ब्लेंड कर अप्लाई करना है। इसके बाद मैं यहाँ पे अप्लाई कर रही हूँ पिंक कलर। ये एन के का पैलेट है, इसमें से मैं यहाँ पे पिंक कलर ले रही हूँ और अपने आउटर कॉर्नर पे अप्लाई करते हुए अपने क्रीज पे बिल्डअप कर रही हूँ, आप देख सकते हो। तो ये मैंने स्मॉल आई शेडो ब्लेंडिंग दिया है और इसी से मैं थोड़ा थोड़ा करके कलर प्लेस करते हुए ब्लेंड कर रही हूँ, अपने पूरे आईज़ पे अप्लाई कर रही हूँ, आप देख सकते हो। मैंने पूरे अपने आईज़ पे अप्लाई करते हुए ब्लेंड किया है। इसके बाद इसमें से मैं रेड कलर का डार्क शेड लेकर अपने आउटर कॉर्नर पे अप्लाई करते हुए क्रीज को बिल्डअप कर रही हूँ, आप देख सकते हो। मैंने आउटर कॉर्नर पे फोकस करते हुए सर्कुलर मोशन पे अप्लाई किया है और इसी की हेल्प से अपने पूरे क्रीज को बिल्डअप कर रही हूँ इसी कलर की हेल्प से। इससे जो है हमारे आइज़ पे बहुत एक अच्छा डेप्थ मिलता है और हमारी आइज़ जो है वो बहुत अच्छी लगती हैं। इसके बाद मैं यहाँ पे वही स्विस ब्यूटी का जो कंसीलर है उसी की हेल्प से, एक फ्लैट शेडर ब्रश की हेल्प से मैं यहाँ पे कट क्रीज यहाँ पे कर रही हूँ, कट कर रही हूँ अपने क्रीज को और इस कंसीलर की हेल्प से। और मैं वन थर्ड आई को अपने कट क्रीज कर लूँगी। तो हमेशा आप कट क्रीज करते हुए एक बहुत प्रिसाइजली आपको करना है ताकि आपका जो कट क्रीज है वो काफ़ी ज़्यादा शार्प लगे, जो एजेस हैं वो सारे क्लीन हो जाए। इसके बाद मैं यहाँ पे अप्लाई कर रही हूँ वही कॉम्पैक्ट लेकर मैं यहाँ पे कंसीलर को सेट कर ले रही हूँ। इसके बाद हम कोई भी ग्लिटर वगैरह यूज़ कर रहे हैं तो वो जो ग्लिटर है, आईज़ हैं, वो कलर है वो पॉपअप होके दिखे। तो मैंने यहाँ पे स्विस ब्यूटी का ग्लिटर अप्लाई किया है और इसका जो शेड है शैम्पेन कलर है, काफ़ी अच्छा कलर है, ये सारे आउटफिट के साथ जाएगा आराम से। इसके जगह आप you know golden या फिर आप सिल्वर कलर भी अप्लाई कर सकते हो, it's totally up to you. इसके बाद मैं यहाँ पे अप्लाई कर रही हूँ वही पिंक कलर का शेड लेकर मैं यहाँ पे अपने आउटर कॉर्नर पे अप्लाई कर रही हूँ और बिल्कुल मर्ज कर दे रही हूँ ताकि बहुत सॉफ्ट लुक आए। इसके बाद मैंने यहाँ पे NY bae का यहाँ पे मैंने आईलाइनर लिया है, ये वाटर प्रूफ आईलाइनर है गाइस। अफोर्डेबल साइड में अगर आप आईलाइनर कोई देख रहे हैं लैक्मे इंस्टा के अलावा तो आप डेफिनेटली आप इसको बाय कर सकते हो। मैं हाईली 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 रिकमेंड करना चाहूँगी। और मैंने इसी की हेल्प से एक स्मॉल विंग ड्रॉ की करते हुए मैंने यहाँ पे आईलाइनर अप्लाई किया, आप देख सकते हो। तो ये काफ़ी अच्छा आईलाइनर है, बिल्कुल वाटर प्रूफ आईलाइनर है। जब तक आप इसको स्मच नहीं करोगे तब तक आपके आईज से नहीं निकलेगा। समर के लिए बेस्ट आईलाइनर गाइज, आप डेफिनेटली इसको बाय कर सकते हो।
इसके बाद मैं यहाँ पे दोनों मैंने आईलाइनर अप्लाई कर लिया है ऑफ कैमरा। इसके बाद मैं यहाँ पे अप्लाई कर रही हूँ मेबलिन का मस्कारा। ये वॉशेबल मस्कारा है और इससे जो मेरी लैशेज़ हैं वो अच्छे से कर्ल कर देता है और एक वॉल्यूम प्रोवाइड करता है लैशेज़ को। तो आप देख सकते हो मैंने दोनों आईज़ पे अप्लाई कर लिया है मस्कारा और इस तरीके से कर्ल करते हुए मैं अप्लाई करूँगी। और इसके बाद मैं यहाँ पे फॉल्स लैशेस अप्लाई कर लिया है मैंने ऑफ कैमरा। इसके बाद मैं यहाँ पे ब्लू हेवन का प्राइमर यूज़ कर रही हूँ। ये काफ़ी अच्छा प्राइमर है, पोर्सेस को अच्छे से ब्लर कर देता है और बिल्कुल स्मूथ टेक्सचर है इसका। और इसका जो मतलब टेक्सचर है वो कलर बार का जो प्राइमर आता है कलर बार का उसकी तरह है, सिलिकॉन बेसिस प्राइमर है ये और काफ़ी अच्छा है। तो मैं अपने पूरे जहाँ जहाँ मुझे ओपन पोर्स की दिक्कत है मैं वहाँ पे अप्लाई कर ले रही हूँ। इसके बाद मैं यहाँ पे पर्पल का फाउंडेशन यूज़ कर रही हूँ। ये कॉमरे कैफेन फाउंडेशन है पर्पल का, काफ़ी अच्छा है, काफ़ी अच्छा कवरेज देता है। बिल्कुल लैक्मे जो फिट मी का फाउंडेशन है उसी की तरह ऑलमोस्ट है, काफ़ी अच्छा है। इसके बाद एक ये फाउंडेशन काबू की ब्रश की हेल्प से मैं यहाँ पे इससे ब्लेंड कर ले रही हूँ। आप देख सकते हो इस तरीके से मैं यहाँ पे ब्लेंड कर दे रही हूँ इसी ब्रश की हेल्प से और अपने पूरे फेस को सेट कर ले रही हूँ इसी ब्रश की हेल्प से। आप देख सकते हो अपने नेक एरिया को, एयर्स को, सब पे। इसके बाद एक ब्यूटी ब्लेंडर की हेल्प से मैं यहाँ पे एक वेट ब्यूटी ब्लेंडर की हेल्प से मैं अपने जो फाउंडेशन है उसको और भी ज़्यादा ब्लेंड कर ले रही हूँ, ताकि जो फाउंडेशन है आपका ऐसा ना लगे कि आपने बहुत ज़्यादा अप्लाई कर लिया है, बिल्कुल केकीनेस लग रही है। बिल्कुल आपका जो फाउंडेशन है वो स्किन पे एब्जॉर्ब हो जाए, तब आपकी स्किन बहुत अच्छी लगती है, बहुत फ्लोलेस आपका बेस लगता है। इसके बाद मैंने वही स्विस ब्यूटी का कंसीलर लेकर अप्लाई कर रही हूँ, अपने आइज़ के अराउंड कंसीलर अप्लाई कर ले रही हूँ। इसका जो शेड है वो थोड़ा सा लाइट है तो मैं इसको एज अ हाईलाइटर भी अप्लाई करूँगी। तो मैंने यहाँ पे जहाँ जहाँ मुझे पिगमेंटेशन थी, जहाँ जहाँ मेरे पिंपल्स के स्कार्स वगैरह थे, वहाँ पे मैंने इसको अप्लाई कर लिया है और एज अ हाईलाइटर की तरह भी इसको मैंने अप्लाई किया। आप देख सकते हो एक वेट ब्यूटी ब्लेंडर की हेल्प से मैं इसको अच्छे से ब्लेंड कर ले रही हूँ। आप देख सकते हो अपने you know face को मैं अच्छे से ब्लेंड कर ले रही हूँ, अपने माउथ के अराउंड जहाँ जहाँ मुझे रिक्वायरमेंट है मैंने अच्छे से ब्लेंड कर लिया है। तो ब्लेंडिंग मस्ट है गाइस, तो ब्लेंडिंग बहुत अच्छे से करिएगा, टाइम लेकर करिएगा। इसके बाद मैंने यहाँ पे मेबलिन का फिट मी Compact लिया है और एक पाउडर ब्रश की हेल्प से अपना बेस में सेट कर ले रही हूँ। आप देख सकते हो जो भी मैंने अप्लाई किया है वो अच्छे सेट हो जाए, कोई भी you know harsh line ना आए, क्रीज ना पड़े आपका फाउंडेशन। तो इसके लिए मस्ट है कि आपको कॉम्पैक्ट सेट करना ज़रूरी होता है और जो आपका बेस है वो अच्छे से सेट हो जाता है। आप देख सकते हो कि मेरा जो बेस है अच्छे सेट हो गया है। इसके बाद मैं यहाँ पे स्विस ब्यूटी का अल्ट्रा प्रोफेशनल पैलेट में से ब्राउन शेड ले रही हूँ और अपने फेस को एज अ कॉन्टोर अप्लाई कर रही हूँ। इसको एक कॉन्टोर ब्रश की हेल्प से मैं अपने फेस को कॉन्टोर कर ले रही हूँ, अपने चिक्स को कॉन्टोर कर ले रही हूँ, ताकि जो मेरा फेस है वो और भी ज़्यादा चेजल्ड लगे, थोड़ा पतला लगे। तो मैं अपने पूरे फेस को you know apply कर ले रही हूँ फेस के, ताकि जो मेरा फीचर्स है वो और भी ज़्यादा शार्प लगे। तो मैं यहाँ पे अपने फेस को कंट्रोल के लिए हेल्प कर रही हूँ और साथ ही हल्का सा मैं अपना फोरहेड पे भी अप्लाई कर रही हूँ इसको।
और नोज़ को भी कॉन्टोर करूँगी एक फ़िश ब्रश की हेल्प से। इससे नोज़ कॉन्टोर बहुत अच्छे से होता है। आप देख सकते हो कितने अच्छे से इसने मेरे नोज़ को कॉन्टोर कर दिया है। इसके बाद एक फ़ैन ब्रश की हेल्प से मैं यहाँ पे हाइलाइटर अप्लाई कर ले रही हूँ। और गाइस जो ब्लश वाला पार्ट है उसमें जो मेरा कैमरा था वो ऑफ़ हो गया था, इस वजह से मैंने वो पार्ट शूट नहीं कर पाई मैं। लेकिन मैंने एन के के पैलेट में से पिंक कलर लेकर मैंने अप्लाई कर लिया था। और यहाँ पे मैं अप्लाई कर रही हूँ अपने इनर कॉर्नर को हाईलाइट कर ले रही हूँ, आप देख सकते हो। हाइलाइटर की हेल्प से इनर कॉर्नर को, ब्राउ बोन को हाईलाइट कर ले रही हूँ एक स्मॉल ब्रश की हेल्प से। और इसके बाद मैं अपने लोअर लैश लाइन के क्लोज क्लोज ब्राउन शेड लेकर अप्लाई कर रही हूँ। और जो मैंने पिंक कलर अप्लाई किया था अपने आईलिड पे, वो भी मैं अप्लाई कर ले रही हूँ अपने लोअर लैश लाइन के क्लोज क्लोज। ये स्टेप करने से आपकी जो आईज़ हैं वो बहुत ब्यूटीफुल लगती हैं और बहुत ओपन बिग लगती हैं। तो आप देख सकते हो इसके बाद मेरी आईज़ कितनी ज़्यादा ब्यूटीफुल लग रही हैं। इसके बाद मैं यहाँ पे स्टे क्वर्की का यहाँ पे लिपस्टिक यूज़ कर रही हूँ, शेड मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मेंशन कर दूँगी। तो ये ब्यूटीफुल सा पिंक कलर है गाइस और ये काफ़ी अच्छा पिंक कलर है, लेकिन इस लुक के साथ ये जो कलर था वो बहुत ज़्यादा डार्क लग रहा था। तो मैंने इसको थोड़ा सा फेड आउट करने के लिए इसके ऊपर मैंने कॉम्पैक्ट अप्लाई किया था ताकि ये थोड़ा सा फेड आउट हो जाए और इस लुक के साथ परफेक्ट लगे। तो इसके बाद इस मेकअप के साथ ये परफेक्ट लग रहा था लिपस्टिक। तो लिपस्टिक आपका, आपकी चॉइस है, आप कोई सी भी यूज़ कर सकते हैं। इसके बाद मैं यहाँ पे यूज़ कर रही हूँ swiss beauty का मेकअप setting spray और इसको अप्लाई कर ले रही हूँ। So here is my final look guys, hope you कि आपको ये वीडियो अच्छी लगी हो।